Shrimad home remedies में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि घर के अंदर अपने घर में ही आप एंटीबैक्टीरियल ड्रिंक कैसे बना सकते हैं। आप एंटीबैक्टीरियल ड्रिंक बनाने के लिए आपको लेना होगा अदरक, प्याज और लहसुन। अभी अदरक, लहसुन और प्याज ही क्यों? लहसुन में मौजूद होता है allicin antibacterial, antiviral, antifungal और एंटीऑक्सीडेंट। साथ ही इसमें विटामिन और पोषक तत्व भी भरपूर मात्रा में होते हैं। इसमें मौजूद विटामिन सी, बी सिक्स और दूसरे मिनरल्स इम्यून सिस्टम को मजबूत और संक्रमण से बचाव करने की शक्ति रखते हैं। लहसुन के साथ प्याज में भी एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं। इसमें कई एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, जिसमें शरीर को कई तरह की बीमारियों से बचाव करते हैं। इसमें विटामिन सी, लोहा, गंधक, तांबे जैसे बहुमूल्य खनिज पाए जाते हैं, जिनसे शारीरिक शक्ति बढ़ती है। अदरक में ओले ओरेसिन नाम का एक कंपाउंड पाया जाता है, जो कफ और सर्दी की समस्या को दूर करने का काम करता है। इसमें पर्याप्त मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और यह एक बेहतरीन एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल है, जो संक्रमण से सुरक्षा देने का काम करते हैं। अदरक, प्याज और लहसुन का मिश्रण में संक्रामक रोगों से लड़ने की शक्ति होती है, ताकत होती है। यह बारिश की वजह से उपजी नमी और रोगकारक जीवाणु से लड़ने की क्षमता रखता है। तीनों अदरक, प्याज और लहसुन। अब इसको बनाना कैसे हो मैं आपको बता देता हूँ। तीन चार लहसुन लीजिए, एक प्याज लीजिए, एक अदरक लीजिए। इतना बड़ा डंडा डंडल आप अदरक का ले सकते हैं। तीनों को ग्राइंडर में डालकर पीस लीजिए। इसके बाद इसका जूस निकालिए और ज़रूरत होने पर इसमें पानी मिलाया जा सकता है अगर आपको बहुत ज़्यादा कड़वा लगे तो। मौसम बदलने पर इस जूस के को तीन से चार दिन तक सुबह और शाम को पीजिए, रात को भी पी सकते हैं। अगर आपको पहले से ही कोल्ड और फीवर की समस्या है तो दवाई खाने से पहले इस घरेलू नुस्खों को आजमा कर देख सकते हैं। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।